बच्चों, हिंदी की कक्षा में आपका बहुत बहुत स्वागत है। आज हम करेंगे आठवीं कक्षा का इक्कीसवां पाठ। पाठ का नाम है हरी हरी धूप पर। कवि हैं अटल बिहारी वाजपेयी। ठीक है बच्चों, हम इस चैप्टर की रीडिंग नहीं कर रहे, हम केवल प्रश्न उत्तर करेंगे और बैक एक्सरसाइज। सबसे पहले करते हैं क्वेश्चन आंसर। प्रश्न नंबर एक है, ओस की बूंदें अभी थी अब नहीं हैं, इस पंक्ति में कवि क्या कहना चाहता है? उत्तर, कवि कहता है कि ओस की बूंदें कुछ देर पहले तो थी, पर धूप की गर्मी से अब वह भाप बनकर उड़ गई हैं। ठीक है, क्वेश्चन नंबर दो है, हमारी खुशियों के बारे में कवि ने क्या कहा है? उत्तर है, हमारी खुशियों के बारे में कवि ने कहा है कि वे सदा नहीं रहती, वह कभी आती हैं और कभी नष्ट हो जाती हैं। प्रश्न नंबर तीन है, प्रातःकालीन सूर्य से बागीचे की सुंदरता का वर्णन करें। उत्तर है, प्रातःकालीन सूर्य से हर पौधे का एक एक पत्ता जगमगा उठता है, उनमें चमक सी आ जाती है। प्रश्न नंबर चार है, क्यों ना मैं क्षण क्षण को जीऊं, मैं कवि क्या कहना चाहता है? उत्तर है, कवि कहना चाहता है कि ओस की आयु चाहे बहुत छोटी है, पर उसकी सुंदरता को हर पल वह महसूस करना चाहता है, उसका आनंद पाना चाहता है। बच्चों, आगे लॉन्ग क्वेश्चन आंसर। पहला क्वेश्चन है, जीवन की वास्तविकता को स्वीकार करने में कवि कहाँ तक सफल हो पाया है? उत्तर है, कवि ने माना है कि जीवन के तरह तरह के रंग होते हैं, वे सुख भी देते हैं और दुख भी। सभी के लिए सुख की प्राप्ति के भिन्न भिन्न आधार हैं। कवि को घास पर पड़ी ओस की छोटी छोटी बूंदें आकर्षक लगती हैं, वह उन्हें वास्तविकता मानता है, पर सूर्य की गर्मी उन्हें भाप में बदल कर मिटा देती है। ओस की बूंदें कवि के जीवन की वास्तविकता है, पर वह क्षणिक है, लेकिन सूर्य का हर रोज पूर्व दिशा से प्रकट होना भी वास्तविकता है।
प्रश्न नंबर दो है, शाश्वत खुशियों के संदर्भ में कवि की क्या धारणा है? उत्तर है, शाश्वत का अर्थ है जो सदा रहे, जो पहले भी था, अब भी है और आगे भी होगा। जीवन में खुशियों, खुशियाँ सभी को प्राप्त होती हैं, पर वह क्षणिक होती हैं। कोई भी ऐसा प्राणी नहीं हो सकता जिसकी खुशियाँ शाश्वत हो। हर व्यक्ति के जीवन में सुखों के बाद दुख और दुखों के बाद सुख अवश्य आते हैं, अवश्य आते हैं। ठीक है बच्चों, ये क्वेश्चन आंसर खत्म होते हैं। आगे करेंगे बच्चों पर्यायवाची शब्द। नंबर एक है दुब अर्थात घास, दुआ। नंबर दो है ओस, शबनम, तुहिलकरण। नंबर तीन है पाव, पाद, पैर। नंबर चार है क्षण, पल, अवसर। नंबर पाँच है पत्ता, पत्र, वन, पर्ण। नंबर छः पर है सौंदर्य, सुंदरता, लावण्य। नंबर सात पे है सूर्य, सूरज, दिवाकर। नंबर आठ है सत्य, सच, सच, यथार्थ। आगे है निम्नलिखित अनेकार्थक शब्दों के विभिन्न अर्थ लिखकर वाक्यों में प्रयुक्त करें। नंबर एक पे है मगर, इसका अर्थ होता है लेकिन। वह आ आ तो सकता था मगर आया नहीं। दूसरे मगर का अर्थ है घड़ियाल। मैंने चिड़ियाघर में एक मगर देखा। नंबर दो है बाल, केश। रेवा की दीदी दादी जी के बाल बिल्कुल सफ़ेद हैं। दूसरा है बाल, बच्चा। कृष्ण का बाल रूप कितना सुंदर और आकर्षक था। नंबर तीन पे है हरी, एक रंग। साड़ी पर हरी कढ़ाई सुंदर है। दूसरा हरी हरण करना। कौरवों ने द्रौपदी की लाज हरी थी। नंबर चार है हर, अर्थात प्रत्येक। हर सोमवार हमारी गणित की परीक्षा हुआ करती है। हर, भगवान शिव, हर हर गंगे करते सब आगे बढ़ गए। नंबर पाँच है पूरब, एक दिशा का नाम। सूर्य पूर्व दिशा से निकलता है। पूरब, इसका अर्थ है पहले। इससे पूर्व आपको इस गली में नहीं देखा। बच्चों, ये हमारा चैप्टर खत्म होता है। धन्यवाद।